स्टूडेंट, कैसे आप लोग? चलिए टॉपिक पे आते हैं। प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने स्टार्ट किया था यूनिट नंबर वन और यूनिट नंबर वन का स्टार्ट किया था चैप्टर नंबर वन और चैप्टर नंबर वन का टॉपिक नंबर वन जिसका नाम क्या था? Introduction to C plus plus. हमें पता है आप लोगों ने पढ़ा तो नहीं होगा, इसलिए हम एक बार फिर से बेसिक तरीके से रिवाइज करवाते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, सी प्लस प्लस कौन सा लैंग्वेज? प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। दोस्त आगे सिखाएंगे प्रोग्रामिंग होता क्या है, प्रोग्राम बनता कैसे है, क्या-क्या रूल्स है, बहुत मज़ा आने वाला है। फिलहाल इतना ही। सी प्लस प्लस कौन सा लैंग्वेज? प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, जो किसके द्वारा डेवलप किया गया? ब्यार्ने स्ट्रॉस्ट्रप। कितना ईस्वी में? बोलो रे, उन्नीस सौ अस्सी में। कौन सा जगह पे? A T and T Bell Laboratories. कहाँ पे है ये? मुर्रे हिल्स में। कौन सा कंट्री भाई? यूएसए। इसी में पढ़ा था कि सी प्लस प्लस का दूसरा नाम क्या होगा? ओ ओ पी, जिसका पूरा नाम object oriented programming. C plus plus दो लैंग्वेज से मिलके बनाया गया। कौन कौन सा? सी एंड शिमला सिक्सटी सेवन। ये दोनों भी एक प्रकार का प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। ये दोनों से मिला करके जब एक नया लैंग्वेज बनाया गया तो उसका पहला नाम क्या पड़ा? सी विथ क्लासेस। देखा गया कि ये पहले से बेटर काम कर रहा है, तब इसका नाम जा करके चेंज करके क्या रखा गया? सी प्लस प्लस, क्योंकि ये पहले से कुछ बढ़ाया गया, इंक्रीमेंट किया गया, जिससे कि जिसके कारण इंक्रीमेंट ऑपरेटर का साइन डबल प्लस होता है। और ये नाम किनके द्वारा रखा गया? रिक मैसिटी। कितना ईस्वी में? उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में। इसी में हम लोगों ने पढ़ा कि सी प्लस प्लस कौन सा लैंग्वेज में लिखा गया है? हाई लेवल लैंग्वेज। जबकि कंप्यूटर को क्या आता है? Machine level language. तो दोस्त काम तो नहीं हो पाएगा ना कंप्यूटर में, समझ तो नहीं पाएगा। तो हाई लेवल को कंप्यूटर को समझाने के लिए किसमें चेंज करना होगा? Machine level language. तो ये चेंज करने का काम कौन करता है? कंपाइलर। इसी में हम लोगों ने देखा कि सी प्लस प्लस का लास्ट नेम, एक्सटेंशन नेम क्या होता है? Dot C P P, C plus plus. और सी प्लस प्लस का काम सॉफ्टवेयर को क्या करना? डेवलप करना। जितने भी प्रकार के सॉफ्टवेयर होते हैं, चाहे मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर हो, चाहे लैपटॉप का सॉफ्टवेयर हो, चाहे बैंकिंग का सॉफ्टवेयर हो, वो सारे का सारे सॉफ्टवेयर बनाए जाते हैं प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से। और इसी में से एक सी प्लस प्लस भी कौन सा लैंग्वेज है? प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, जो क्या बनाएगा? सॉफ्टवेयर। लेकिन दोस्त, हम यहाँ पे आपको सॉफ्टवेयर बनाना नहीं, प्रोग्राम बनाने सिखाने वाले हैं। आगे का टॉपिक ध्यान दीजिएगा, हम लोग अब पढ़ने वाले हैं इसी में C plus plus character set. First of all ध्यान दीजिएगा, C plus plus character set is a set of valid character. Valid का मतलब मान्य, जिसको मान्यता प्राप्त है। तो C plus plus character set एक प्रकार का क्या है? सेट है। कैसा कैरेक्टर का? वैलिड कैरेक्टर का। समझ में तो नहीं आया होगा, कोई बात नहीं। आप लोगों को पता होगा इंडिया में एक रुपया, दो रुपया, पाँच रुपया, दस, बीस, पचास, सौ, दो सौ, पाँच सौ और दो हजार के नोट वैलिड हैं। वैलिड का मतलब उनका मान्यता प्राप्त है। वो सब नोट को अगर आप कहीं लेके जाते हो तो वो इंडिया में चलेगा। लेकिन आप अगर तीस रुपए का नोट कहीं लेके जाते हो तो इंडिया में वैलिड नहीं है, वो इंडिया में चलेगा नहीं। तो जो जो नोट इंडिया में चलेगा वो वैलिड नोट हो गया। उसी तरीके से जो जो कैरेक्टर यूज होगा सी प्लस प्लस में, ध्यान से सुनिए, जो जो कैरेक्टर यूज होगा सी प्लस प्लस में उसी कैरेक्टर को बोला जाएगा वैलिड कैरेक्टर, और वही वैलिड कैरेक्टर क्या कहलाएगा? C plus plus character set. यानी जो जो कैरेक्टर यूज होगा सी प्लस प्लस के अंदर वो C plus plus character set कहलाएगा, और जो जो यूज नहीं होगा वो C plus plus character set नहीं कहलाएगा। तो यूज कौन होगा? जो वैलिड होगा, जिसका मान्यता सी प्लस प्लस में प्राप्त है। अब हम ये देखने जा रहे हैं कि सी प्लस प्लस में कौन कौन सा कैरेक्टर का मान्यता प्राप्त है। सबसे पहला आपके स्क्रीन पे लेटर्स, लेटर्स में ए से जेड तक कैपिटल और ए से जेड तक स्मॉल, इसको सी प्लस प्लस में मान्यता प्राप्त है और इसका हम लोग यूज कर सकते हैं, जिसके कारण ये एक वैलिड कैरेक्टर है। दूसरा डिजिट्स, डिजिट्स भी एक वैलिड कैरेक्टर है जिसका यूज सी प्लस प्लस में हम लोग कर सकते हैं। तीसरा स्पेशल सिंबल, आप लोगों ने तो कीबोर्ड देखा ही होगा, नहीं देखा होगा तो देख लीजिएगा। कीबोर्ड में जितना भी प्रकार का साइन होता है यानी सिंबल होता है, सिंबल जैसे प्लस माइनस गुना भागा ब्रैकेट ब्रेसेस, ये सब जैसे दिख रहा है, ये सारा का सारा सिंबल हम लोग यूज कर सकते हैं किसके अंदर, सी प्लस प्लस के अंदर, क्योंकि ये भी क्या है दोस्त, वैलिड है। Next white space, white space को हम इलेवेंथ में पढ़ाए थे, आगे हम इसको फिर से पढ़ाएंगे। बस अभी आपको इतना याद रखना है कि एक वाइट स्पेस होता है जो कहाँ यूज होगा, सी प्लस प्लस में। क्यों? क्योंकि ये भी ये क्या है, वैलिड है, कहाँ पे, सी प्लस प्लस में। और लास्ट एक वर्ड में बोला जाए अदर कैरेक्टर, अदर कैरेक्टर का मतलब दोस्त कीबोर्ड में टोटल कैरेक्टर 256 होता है। कैरेक्टर बटन नहीं, कैरेक्टर मतलब होता जो लिखा हुआ रहता है उसमें। तो टोटल 256 है, 256 का 56 कैरेक्टर हम लोग यूज कर सकते हैं किसके अंदर, सी प्लस प्लस के अंदर। अरे तुम ध्यान नहीं दे रहा, खड़ा करके पूछेंगे बार, <laughs> जस्ट जोकिंग, खड़ा तो कर नहीं सकते हैं ना क्या। तो कीबोर्ड में टोटल 256 होता है और वो सारा का सारा 256 कैरेक्टर वैलिड है। क्या है, वैलिड। किसके अंदर दोस्त, सी प्लस प्लस के अंदर। यानी कीबोर्ड का सारा कैरेक्टर को आप यूज कर सकते हैं किसके अंदर, सी प्लस प्लस के अंदर, क्योंकि ये कौन सा सेट है, वैलिड character set है। तो ये जो है आपका लिखा क्या हुआ है कि C plus plus can process any of the 256 ASCII character, कि सी प्लस प्लस सिक्स में किसी को भी प्रोसेस कर सकता है, लिखा जा सकता है। आस्की कैरेक्टर, आस्की का मतलब क्या होता है ध्यान से समझिएगा। दोस्त, अगर कोई क्लास में दो दीपक नाम का स्टूडेंट है, टीचर बोला दीपक खड़े हो जाओ, तो आप दोनों खड़े हो जाओगे, तो दोस्त यहाँ तो डिमेरिट है। तो आप अलग-अलग सभी को पहचानने के लिए टीचर आपको एक रोल नंबर देता है और रोल नंबर के माध्यम से कोई एक ही खड़ा होगा, दो नहीं, क्योंकि कोई भी रोल नंबर डबल नहीं हो सकता है। उसी तरीके से कीबोर्ड में डबल ए है, डबल बी स्मॉलर कैपिटल है ना, तो ये दोनों को अगर हम छोटा ए को बुलाएं तो हो सकता है बड़ा ए आ जाए। तो जिसके कारण सभी 256 के छप्पन कैरेक्टर को एक एक रोल नंबर दिया गया है और उसी रोल नंबर के माध्यम से कंप्यूटर में काम होता है। तो अगर आपका रोल नंबर वन को बुलाया जाए तो वन ही आएगा। तो ये जो कैरेक्टर को रोल नंबर दिया गया है उसी को बोला जाता है आस्की, और ये अमेरिका के द्वारा है, इसीलिए इसको American standard code for information interchange, ये फुल फॉर्म इसका डिराइव किया हुआ है। तो दोस्त फिर से समझिएगा, हम लोग पढ़ क्या रहे हैं, C plus plus character set. तो वैसा कैरेक्टर जो यूज होगा किसके अंदर, सी प्लस प्लस के अंदर, वो क्या कहलाएगा, C plus plus character set. क्या क्या यूज हो सकता है, पहला लेटर्स, दूसरा डिजिट्स, तीसरा साइम्बल, सभी प्रकार का साइम्बल, चौथा वाइट स्पेस, और पांचवा एक वर्ड में बोला जाए तो कीबोर्ड में अवेलेबल सारे कैरेक्टर को मान्यता प्राप्त है किसके अंदर, सी प्लस प्लस के अंदर। तो जो एक वर्ड में बोले, जो जो कैरेक्टर यूज होगा सी प्लस प्लस के अंदर वही कहलाएगा C plus plus character set. समझ में तो आ गया होगा। फिर से देखिए हम लोग पढ़ क्या रहे हैं, यूनिट नंबर वन का चैप्टर नंबर वन का टॉपिक नंबर वन, क्या नाम है, introduction to C plus plus. इसी में हम लोगों ने क्या पढ़ा, C plus plus character set. अब आगे का टॉपिक में हम लोग प्रोग्राम क्या होता है, प्रोग्राम कितने तरीके से बन सकता है, क्या-क्या उसका रूल है, कैसे प्रोग्राम बनाएंगे। तब तक के लिए आप लोगों को thank you. घर में अच्छे से रहिएगा और कोई क्वेश्चंस हो तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। Best of luck.